Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. Guys, मेरा नाम है कीरत चौहान। यहाँ हम कर रहे हैं Ghatna Chakra की सामान्य भूगोल, जिसमें हम कर रहे हैं World Geography यानी कि विश्व का भूगोल। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 11 जो कि है घास मैदान। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी एंड शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों में। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल का नाम है PCS with Chauhan. तो दोस्तों उससे पहले स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपको Ghatna Chakra की बाकी वीडियोस देखनी है तो आप मेरे जो चैनल है PCS with Chauhan and for all government exams, तो इसके जो है प्लेलिस्ट में जाइएगा तो वहाँ पर आप जैसे यूपी स्पेशल की Ghatna Chakra की दे सकते हैं, दृष्टि Ghatna Chakra हो गया, World Geography जो हमारा चल ही रहा है फिलहाल, एंड आपकी जनरल हिंदी हो गया, एंड पॉलिटी हो गया आपका, Indian Geography हमने कंप्लीट करवा दी है। उसके बाद हमारी है मॉडर्न हिस्ट्री भी कंप्लीट है, एंशिएंट हिस्ट्री हो गई है हमारी, और यहाँ पे हो गया फिजिक्स विद एक्सप्लेनेशन है। गाइस, अगर अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। गाइस, स्टार्ट करने से पहले चलिए फिर हम पहले इंडेक्स देख लें। तो हमने चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट किया है, फिर हम पहुंच गए चैप्टर नंबर टू पे। अभी जो फिलहाल हमारा चला है वो है चैप्टर नंबर इलेवन जो कि है ये घास मैदान। ठीक है, बाकी के भी चैप्टर आप गाइस देख सकते हैं कि हमें और कौन-कौन से जो है चैप्टर कंप्लीट कराने हैं। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो लेंथी लगती है तो आप ना वीडियो की स्पीड बढ़ा के जो है देख सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी ख़त्म हो जाएगी वीडियो। अगर आपको लगता है कि बहुत टाइम टेकिंग है तो आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो चलिए ये रहा हमारा इंडेक्स और अब हम स्टार्ट करते हैं फटाफट। छोटे छोटे चैप्टर हैं, बहुत बड़े नहीं हैं। तो देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, घास के मैदान भूमध्य रेखीय क्षेत्र से लेकर ध्रुवीय क्षेत्रों तक पाए जाते हैं। यानी कि विश्व ये है अर्थ, अर्थ में ये हो गया भूमध्य रेखा जीरो डिग्री और ये हो गया ध्रुव। ठीक है, यानी यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक पूरे में पाए जाते हैं। भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक जाने में जो है घास की प्रकृति में अंतर आता रहता है, मतलब हर जगह अलग अलग तरीके की घास होगी। इस आधार पर विश्व में घास के मैदान को दो भागों में बांटा गया। एक तो हो गया उष्णकटिबंधीय घास के मैदान जो कि आपके कहाँ रहेंगे, भूमध्य रेखा के आसपास। ठीक है, यहाँ गर्मी बहुत रहेगी, बारिश बहुत ज़्यादा होगी। तो लिखा है ये घास के मैदान भूमध्य रेखीय प्रदेश के उत्तर और दक्षिण में, यानी कि 10 से 25 डिग्री अक्षांश तक नॉर्थ में भी और साउथ में भी पाए जाते हैं। सवाना घास मैदान उष्णकटिबंधीय घास मैदान है जो उष्णकटिबंधीय वर्षावनों मरुस्थलीय बायोम के बीच लहरदार बिखरे घास मैदान के रूप में पाए जाते हैं। ठीक है, तो यानी कि इसने इतनी बात याद रखिएगा कि सवाना घास मैदान क्या है, उष्णकटिबंधीय घास मैदान है। इसने कहा सवाना घास मैदान मुख्यतः जो है पूर्वी अफ्रीका में फैला है। ठीक है, पूर्वी अफ्रीका में मिलेगा, भूमध्य रेखा के आसपास, यानी कि 10 से 25 डिग्री अक्षांश तक में मिल जाएगा आपको। इसके अतिरिक्त क्या है, ओरिनिको, ओरिनिको बेसिन हो गया। तो वैसे ये वेनेजुएला एंड कोलंबिया, ये कहाँ पे है वेनेजुएला और कोलंबिया, ये दोनों आपको मिलेंगे आ, कौन से महाद्वीप पे, साउथ अमेरिका में। फिर ब्राज़ील साउथ अमेरिका में मिल जाएगा।
बेलीज, होंडुरास के अतिरिक्त भारत के दक्षिणी भाग में भी पाए जाते हैं। भारत के दक्षिणी भाग में भी हमें मिल जाएंगे सवाना, राइट। मतलब देखिए गाइस, उसके लिए अच्छी बारिश भी चाहिए आपको, टेम्परेचर भी चाहिए, ठीक है। अब इसने लिखा है इस घास के मैदानों को विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न नामों से जाना जाता है। जैसे अफ्रीका में हम बोलते हैं सवाना, वेनेजुएला, ये इंपॉर्टेंट है गाइस, नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो अफ्रीका में हो गया सवाना, वेनेजुएला में हो गया लानोस, ब्राज़ील, पराग्वे, अर्जेंटीना एवं उरुग्वे, इन चारों में हम बोलते हैं कैंपास, ठीक है। दक्षिणी अफ्रीका में बोलते हैं पार्कलैंड और अमेजन बेसिन में हम इसे बोलते हैं सेल्वास। तो आपको ये नाम याद रखना चाहिए, रखना होगा। जैसे सवाना हो गया, लानोस हो गया, इसी को हम कैंपास भी बोलते हैं और इसी को हम सेल्वास भी बोलते हैं, पार्कलैंड कहाँ पे ये सब बोलते हैं ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये एक मैप है जिसमें आपको देखिए, देखिए ये रहा, देखिए यहाँ लिखा है सवाना, ठीक है, साउथ एफ, चलिए, और सेल्वास, कैंपास, ठीक है। और हमने क्या देखा, तीन तो ये देख लिए, और हमने देखा, देखिए एक सवाना देख लिया और कैंपास भी देख लिया हमने, और देखिए एक तो है यहाँ पे एक लानोज है, चलिए लानोस ये रहा इस लानोस, सेल्वास, कैंपास, सवाना, ये सारे हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक घास का मैदान आपको ऑस्ट्रेलिया में मिलेगा डाउन्स, ठीक है, स्टेपी मिलेगा आपको अफ्रीका में, और सॉरी यूरोप में, पूर्वी यूरोप में, ठीक है। और वेल्ड मिलेगा आपको साउथ अफ्रीका में, ठीक है। ये तो कुछ इंपॉर्टेंट है। प्रेयरी मिल जाएगा आपको यूएसए में। ये सब ऊपर की साइड आते हैं, टुंड्रा वनस्पतियाँ आपको मिल जाएंगी ठंडी जगहों पे, है ना, ध्रुवों के पास, ठीक है। अब याद रखिएगा एक यहाँ पे साउथ अफ्रीका वेल्ड, पूर्वी यूरोप में स्टेपी, प्रेयरी याद रखिएगा, और यहाँ पे डाउन्स याद रखिएगा। और मंचूरिया चाइना में होगा, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए एक है पंपास। तो ये कुछ ही नाम है जो इम्पोर्टेंट है और यही नाम जो है बार बार आपको पूछे जाएंगे, तो बहुत सिंपल है, बहुत आसान है। इसने लिखा है पूरी दुनिया में उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश में प्रत्येक वर्ष हजारों बड़े जानवरों को शिकार के द्वारा मारा जाता है, इसलिए इस प्रदेश को क्या है, बड़े शिकारों की भूमि कहा जाता है। सवाना की बात, उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की बात हो रही है, ये क्या है, बड़े शिकारों की भूमि। नेक्स्ट इसमें लिखा है शीतोष्ण कटिबंधीय घास मैदान, यानी कि इस, एक तो हमने देखा था पच्चीस डिग्री अक्षांश तक नॉर्थ या साउथ में, ठीक है। अब शीतोष्ण थोड़े ठंडे होते हैं, यानी कि ध्रुवों के पास होंगे थोड़ी सी, तो 30 डिग्री से लेकर 45 डिग्री सेल्सियस तक है, ठीक है। तो सेल्सियस नहीं गाइस, थर्टी डिग्री से 45 डिग्री नॉर्थ उत्तरी अक्षांश में भी मिलेगा आपको, दक्षिणी अक्षांश में भी ये मिलेगा।
वैसे यहाँ लिखा है कि उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में जो है स्थलीय विस्तार अधिक होने के कारण, देखिए उत्तर, उत्तरी गोलार्ध होता है ना यहाँ पे, जैसे पृथ्वी है, पृथ्वी का ये उत्तरी गोलार्ध है, तो यहाँ पे स्थलीय विस्तार अधिक है और जो दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पे आपको समुद्र ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें स्थलीय विस्तार अधिक होने के कारण क्या है, इन मैदानों का विस्तार कहीं कहीं फिफ्टी डिग्री उत्तरी अक्षांश तक भी पाया जाता है, मतलब ये मैदान आपको पचास डिग्री उत्तरी अक्षांश तक भी मिल जाएंगे। तो इसके प्रमुख उदाहरण की बात करते हैं तो प्रेयरी हो गया, ठीक है, प्रेयरी अभी हमने देखा था, है पंपास भी अभी हमने देखा था साउथ अमेरिका में, वेल्ड भी हमने देख लिया था नॉर्थ सॉरी साउथ अफ्रीका में, फिर स्टेपीज भी देख लिया था हम लोगों ने, एंड डाउन्स भी देख लिया था ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। अब इसमें प्रेयरी घास के मैदान मुख्यतः अमेरिका के विशाल मैदान में पाए जाते हैं। पंपास हमने कहाँ देखा था गाइस, दक्षिण अमेरिका के अर्जेंटीना में देखा था, परंतु इसका क्या है, कुछ विस्तार आपको उरुग्वे और ब्राजील में भी मिलेगा। अर्जेंटीना के ऊपर उरुग्वे भी है, उसके ऊपर ही ब्राजील, वहीं पे ब्राजील भी है, ठीक है। अब इसने कहा यूरेशिया यानी कि पूर्वी यूरोप और मध्य एशिया में आपको क्या शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान कौन सा मिलता है, स्टेपीज देखा था। कैसे अभी पीछे जाके वो मैप दोबारा देखिएगा, ठीक है। अब दक्षिण अफ्रीका में हमने कौन सा देखा था, वेल्ड देखा था, राइट। और डाउन्स हमने कहाँ देखा था, ऑस्ट्रेलिया में देखा था। तो बस यही इंपॉर्टेंट है, और यहाँ देखिए इत, इतना सा ही इंपॉर्टेंट है और इतने में ये हो गया खत्म। क्वेश्चन देखते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें आंसर है डी, यानी कि यहाँ लिखा है वेल्ड। वेल्ड आपका कहाँ मिलेगा, साउथ अफ्रीका में, ठीक है। तो ये भी अभी हम पढ़ चुके हैं। प्रेरी तो आपको कहाँ मिलेगा, उत्तरी अमेरिका में मिलेगा, पंपास दक्षिण अमेरिका में मिल जाएगा, और स्टेपीज जो है आपको अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका में मिल जाएगा। अब देखिए दूसरा इसमें लिखा है लानोज, ठीक है। लानोज कहाँ, इसने क्या बताया, अच्छा मैच करवाना है, ठीक है गाइस। तो चलिए, तो प्रेरीज अभी हमने देखा कहाँ पे मिलेगा, नॉर्थ अमेरिका में मिलेगा, राइट। वेल्ड हमने देखा था अफ्रीका में मिल जाएगा, स्टेपीज हमने देखा था कहाँ पे मिल जाएगा, यूरोप में मिल जाएगा, और लानोज बचा तो ये हो जाएगा दक्षिण अमेरिका में। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। तो गाइस देखिए इसका आंसर यही सब है, ठीक है, आप देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ लिखा है कि देश और घास के मैदान, और इसमें बताना है कौन सा जोड़ा सही है, मतलब इसमें से कौन सा सही है। तो देखिए स्टेपीज हमने देखा था यूएसए में, ठीक है, और सवाना, इसने कहा सवाना, सवाना कहाँ पे, वेनेजुएला यहाँ लिखा है, ठीक है। तो और पंपास इसमें लिखा है अर्जेंटीना में, एंड कैंपास जो है केन्या में लिखा है, ठीक है, ये जो कि गलत है सारे। तो गाइस देखिए यहाँ पे क्या है, कंपास, कैंपास कहाँ कहाँ था, ब्राजीलियन उच्च भूमि में मिलेगा, यानी कि ब्राज़ील मान लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे पंपास देखिए तीन जगह था, अर्जेंटीना में था, ब्राज़ील में था और उरुग्वे में था। सवाना पूर्वी अफ्रीका में, केन्या, तंजानिया में मिल जाएगा, ठीक है। और स्टेपीज तो सही है ही। सवाना का सर्वाधिक सही उत्तर विकल्प बी है, तो गाइस बी सही है। और हमने steppes, sorry steppes, steppes guys Russia और मध्य एशिया, you, यूरेशिया में मिल जाएगा स्टेपीज है। आ, इसमें लिखा है सवान, सवाना का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पे है, अफ्रीका में है। तो सवाना का मैदान मुख्यतः पूर्वी अफ्रीका में फैला है। इसके अतिरिक्त Orinoco basin, Venezuela, Colombia, Brazil, Brazil, Belize, Honduras के अतिरिक्त भारत के दक्षिणी भागों में भी ये पाए जाते हैं।
लिखा है दक्षिण अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास के मैदान का क्या नाम है? तो गाइस दक्षिण अमेरिका की अगर हम बात करें तो आंसर है हमारा पंपास। ठीक है, चलिए एक बार मैप देख लेते हैं। तो ये है आपका दक्षिण अमेरिका, मध्य में पंपास। तो इसने लिखा है कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के मध्य अक्षांशीय और शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान को पंपास कहते हैं। इस घास के मैदान का विस्तार अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राजील के दक्षिणी भाग में है। फिर है अन्य मध्य अक्षांशीय घास के मैदान में प्रेरी, जो कि आपका नॉर्थ अमेरिका का, डाउन्स कहाँ का है, ऑस्ट्रेलिया का है। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। इसमें लिखा अर्जेंटीना में खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है। ठीक है, एक चीज़ हो गई। और लिखा पंपास की उपजाऊ मिट्टी तथा शीतोष्ण जलवायु फसल और घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। ठीक है, तो इसने कारण कथन और कारण दोनों हो गए। तो गाइस यहाँ पे देखिए हमारा आंसर क्या है, ए, यानी कि इसने कहा कि ए कथन भी सही है, कारण भी सही है, कारण जो है कथन की सही व्याख्या करता है। अर्जेंटीना में खेती के लिए पंपास का मैदान मुख्य क्षेत्र है। पंपास की उपजाऊ मिट्टी और शीतोष्ण जलवायु फसल तथा घास उगाने के लिए बहुत उपयोगी है। इस कारण यह क्षेत्र गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, जो यहाँ की प्रमुख फसल है। ठीक है, साथ ही पशुपालन हेतु पंपास क्षेत्र में अच्छी घास उपलब्ध है। चलिए नेक्स्ट इसमें लिखिए, देखिए क्या लिखा है। इसमें लिखा है दक्षिणी अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास मैदान कहलाता है। कौन सा अलग है, इस यहाँ पे बात करी है दक्षिण अमेरिका, अभी हमने देखा था पंपास। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। तो इसमें लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा सही है बताना है। तो इसने कहा लानोस जो है वेनेजुएला में है, ये सही है। ठीक है, बाकी भी देख लेते हैं हम। तो इसने बाकी में क्या लिखा है, कैंपास ब्राजील लिखा है, पंपास चिली लिखा है एंड सेल्वास इसने लिखा है दक्षिण ब्राजील। चले, तो इसने कहा ला, लानोस कहाँ है, वेनेजुएला में है, कैंपास जो है आपका दक्षिण पूर्वी ब्राजील में है। कहाँ पे है गाइस, दक्षिण पूर्वी ब्राजील में। ठीक है, और पंपास अर्जेंटीना में मिलेगा एंड सेल्वास आपको अमेजन बेसिन में मिल जाएगा। ठीक है, साउथ अमेरिका में ही है। अब लिखा है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा गलत है। अब इसमें लिखा है जो डाउन्स है, डाउन्स जो है आपका उष्णकटिबंधीय घास का मैदान नहीं है गाइस, ये है शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान। स्टेपीज भी आपका क्या है, शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। अब यहाँ पे सेल्वा है, सेल्वा होगा, सेल्वास उष्णकटिबंधीय है और टैगा जो है शीतोष्ण कटिबंधीय है, टैगा। ठीक है, ऊपर की तरफ आएगा ध्रुवों के पास। उष्णकटिबंधीय घास का के मैदान का विस्तार भूमध्य रेखीय सदाबहार वनों और गर्म मरुस्थलीय क्षेत्र के मध्य पाया जाता है। इसके उदाहरण देखते हैं, लानोस, कैंपास, सेल्वास, पार्कलैंड, सवाना, ये तो हम नोट्स में पढ़ चुके हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान का विस्तार शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु वाले क्षेत्रों में होता है। इसके प्रमुख उदाहरण है पेरिस, पंपास, वेल्ड, स्टेपीज और डाउन्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कौन जो है शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है। तो वैसे यहाँ पे है सवानस, क्योंकि सवान जो है उष्ण कटिबंधीय है। बाकी पंपास, डाउन्स एंड वेल्ड ये दो तीनों जो है शीतोष्ण कटिबंधीय। अब लिखा है निम्नलिखित में से किस एक देश में पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं। तो गाइस देखिए लिखा है कि पंपास घास का मैदान अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स, ये यहाँ की राजधानी है, ठीक है। ला प्लास, ला प्लास, ठीक है, और सांताफे एंत्रे रियोस कोर्डोबा प्रांत में ब्राज़ील के दक्षिणी प्रांत रियो ग्रैंडे do Sul Grande और उरुग्वे में पाए जाते हैं। यानी कि यहाँ पे है सी भी सही है आपका एंड डी भी सही है, अर्जेंटीना। चलिए अब इसमें लिखा है निम्नलिखित निम्नलिखित देशों में से किसमें पंपास घास का मैदान, किसमें पंपास घास का मैदान स्थित है। तो लिखा है उपरोक्त प्रश्न के की व्याख्या देखिए, हालांकि आयोग ने इसका उत्तर विकल्प ए जारी किया, यानी कि अर्जेंटीना, ठीक है। तो इसमें लिखा है निम्न में से कौन से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं। तो गाइस हमारा आंसर है स्टेपीज। ये शीतोष्ण घास के मैदान आपको कहाँ मिलेंगे? यूरेशिया, यानी कि यूरोप और एशिया, मतलब रशिया वाला जो साइड है। अब लिखा है निम्नलिखित प्राकृतिक प्रदेश में से किसे बड़े शिक बड़े शिकारों का की भूमि कहा जाता है। तो उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश, तो इसमें लिखा है पूरी दुनिया में उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश में प्रत्येक वर्ष हजारों बड़े जानवरों का शिकार के द्वारा मार दिया जाता है जानवरों को, इसलिए इस प्रदेश को बड़े शिकारों की भूमि कहा जाता है। तो वैसे छोटा सा ही चैप्टर था, ये हो गया ख़त्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा एंड शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों में जिसे इसकी ज़रूरत हो।